हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S twenty two Android mobile phone में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं तो कॉल करने पे आपके फ़ोन की जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन से आपकी जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को है ना रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होता है ये वाला, इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो सिम कार्ड होता है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पे अच्छे से दोबारा सेट करके मोबाइल फोन में इंसर्ट दोबारा कर देना है, ठीक है। इससे मोबाइल फोन की जो कॉल होती है सेंड नहीं हो पा रही, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ही है कि आपको अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कई बार ये ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन की जो कॉल होती है सेंड नहीं हो पाती। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की कॉल जो सेंड नहीं हो रही है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना है क्या कि दोस्तों आपको अपने मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर इस कनेक्शन का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे आपको लिखा हुआ आ जाएगा रीसेट एपीएन सेटिंग, तो इसमें आपको रीसेट पे टैप करना है। आपको यहाँ पे देखिए लिखा हुआ मिलेगा APN setting reset to default. इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पर टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पर टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।
अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का कॉलिंग का जो रिचार्ज आप कराते हैं ना, उसे आपको चेक करना है, कहीं वो खत्म तो नहीं हो गया। कई बार ऐसा होता है कि कॉलिंग का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसके कारण हमारे फ़ोन की जो कॉल होती है सेंड नहीं हो पाती, ठीक है। आपको ये भी चेक कर लेना है। अब अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पा रही है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।